Good morning students, today we are going to start chapter 2nd of civics, role of the government in health यानि की सरकार की हमारी स्वास्ते में क्या भूनी का है तो जैसे की democratic country के जो लोग हैं, वो अपनी सरकार से ये expect करते हैं कि वो उनके कल्यान के लिए काम करें और वो किस रूप में ये काम कर सकती हैं, जैसे कि इनको education प्रोवाइड करके अच्छी health देके, employment, housing, development of roads, electricity और भी बहुत सी दूसरी चीज़ तो इस chapter में हम यही पढ़ने वाले हैं कि आखिर जो health है, तो health से related problems क्या हो सकती हैं और उसका meaning क्या हो सकता है तो उसके लिए आप इस picture में, यानि इस class में देख सकते हैं कि बहुत सारी different figures, images बनी हुई हैं तो आप यहां देखोगे कि ये pictures जो हैं, इसमें से कुछ pictures से relate करती हैं हमारे health के साथ, जैसे आप hospital का ये scene देख रहे हैं तो आपको लगेगा कि ये हमारे health से related है, इसके अलावा आपको लगेगा कि अगर नीचे की तरफ, अगर यहां हम एक तरफ doctors के दिए हम देख रहे हैं कि वो कोई treatment दे रहा है, तो वो आपको लगेगा ये हमारे health से related है बढ़ हम इसके बारे में जानेंगे कि मी साखिर health का concern क्या सिर्फ हमारी diseases के साथ ही होता या कुछ और भी है तो what is health? तो health we think of healthy or health in many ways. Health means our ability to remain free of illness and injuries. हम healthy उसको मानते हैं जिसको कोई बिमारी नहीं है, कोई चोट वगड़े नहीं रखती है. बढ़ हेल्थ का concern सिर्फ diseases के साथ नहीं होता. अब आपने उपर की जो situation के मैं बात कर रही थी, कि यहाँ पर आप कलार्ज में जैसे जो आप doctor से या hospital से related कोई चीजें देख रहे हो, तो आपको लगेगा यही सारी चीजें हमारे health से concern नहीं थी. और other situation जै है, उनका कोई relation हमारी health के साथ नहीं है. But we need to think of other factors too, या खिर उनका प्रभाव भी हमारे health पर पढ़ता है, तो वो भी हमारे health का ही एक part हो सकते हैं. जैसे example क्या दिया? कि अगर लोगों को मान लो, पीने के रिए साफ़ पानी मिलता है, पॉलिशन फ्री इंवार्मेंट में वो रहते हैं, तो वो स्वस्त माने जाएंगे या वो स्वस्त रहेंगे. और दूसरी तरफ वो लोग जिनको भर पेट खाने के लिए भोजन नहीं मिलता, रहने के लिए बहुती congested areas हैं, गंदे इलाकों में वो रहते हैं, तो वो बहुत जल्द बीमार हो जाएंगे, इस बीमारियां उनको बहुत जल्दी घेर लेंगे. So all of us would like to be active and in good spirits in whatever we may be doing. तो हम हमेशा यहीं चाहते हैं, कि हम जहां पर भी जो काम कर रहे हैं, तो वो हम चुस्ती से काम करें, और इसके अलावा हमारे अंदर एक मनोबल होना चाहिए हर काम को करने का. It isn't healthy to be dull, और अगर मालो हम dull हैं, inactive हैं, दरे सहमे रहते हैं, लंबे समय तक, तो यह एक तरह से हमारे स्वस्थ होने को इंडिकेट नहीं करता है. तो हम क्या चाहेंगे कि हम सबको तनाव मुख और प्रसंद रहना चाहिए? इसके अलावा हमारे जीवन के ये सभी पैडू हमारे स्वस्थ का ही एक हिस्सा हैं, जो कि हमारे अपना लाइप स्टाइल है, या हमारे चारों तरफ का इंवायर्मेंट हैं. अब आगे हम बात करेंगे घल्स केरी इंडिया की, तो आखिर हमारे देश की जो सरकार हैं, क्योंकि हम एक लोक्तांत्रिक देश के नागरिक हैं, तो हम बहुत सी उमेदे रखते हैं कि हमारे स्वस्थ से लेकर कि जो सरकार हैं, वो बहुत से प्रयास करें और हमें अच्छी सुविधाएं प्रदान करें तो यहां पे compare और contrast situations हैं इन दोनों boxes जिन्हें हम एके करके जानेंगे तो पहले box में जैसे बताया जा रहा है कि इंडिया में पूरे world के सबसे ज़्यादा medical colleges पाए जाते हैं और even हर साथ 30,000 के आज़ पास जो 9 doctors हैं approximately वो qualified होते हैं second situation लेकिन क्या कह रही है कि most of जो यह doctors हैं लेकिन settle कहा होते हैं urban areas में जो शेहरी छेतर हैं और जो गाउं के लोग हैं उनको एक लंबा distance तैक और तेवे doctor के पास पहुंचना पढ़ता है जब वो बीमार होते हैं उसका reason क्या है कि rural areas में जो doctors हैं वो काफी कम पाए जाते हैं second box क्या दिखा रहा है कि healthcare facilities जो हैं साल दर साल हमारे देश में बढ़ रही है 1950 से लेकर के 2070 तक का data हमें यहाँ दिया गया है कहते हैं कि 1950 में जहां healthcare facilities या hospitals 2717 थे तो 2017 में जाकरके इनका number increase हो गया 23583 लेकिन दूसी तरफ क्या बात कर रहे हैं कि 5 lakh जो लोग हैं वो हर साल tuberculosis की वज़ा से मर जाते हैं इनको TB रोग हो जाता है जिसी कि इनके death हो जाती है और दूसी तरफ almost 2 million cases जो malaria के हैं वो हर साल report होते हैं इनके numbers में कोई decrease नहीं हो रहा है जहां पर healthcare facilities या hospitals बढ़ रहे हैं तो मरीजों की संख्या में भी कमी नहीं आ रही है third situation क्या बता रही है इंडिया में larger number of medical tourists पहुंचते हैं दूसे countries यानि कि जो medical tourists कहा जाता है जो other countries से लोग हमारे देश में इलाज के लिए आते हैं और हमारे देश की hospitals हैं उनको world best facilities provide करते हैं इसलिए वो attract होते हैं लेकिन secondly दूसे सामने कंट्रास में क्या कह रहे हैं कि हमारे देश में हम जाज कर लोगों को clean drinking water ही available नहीं करवा पा रहे हैं 21% जो communicable diseases है वो water born है जिससे कई तरह की बीमारिया जैसे diarrhea है warm hepatitis है यह लोगों को हो रही है लास्ट बॉक्स कहता है कि इंडिया में third जो है third largest producer है medicine का और पूरे world में वो अपनी medicine export करता है और जब कि हमारे अपनी देश के अगर हम बात करें तो हमारे total children का 50% हिस्सा वो है जिनको भरपेट भोजन नहीं मिलता वो mal nourished है under nourished है वो portion का शिकार है बीमार शरीर वाले हैं कमजोर शरीर वाले हैं तो यह contrast हमें क्या दिखाता है कि achievements तो बहुत हैं लेकिन उनकी जो उनका जो profit है उनका जो फायदा है हम तक पहुंच नहीं पा रहे हैं तो in order to prevent and treat illness we need appropriate healthcare facilities तो इन बीमारियों को रोखने के लिए या उनको अपने से दूर रखने के लिए हमें बहुत सी healthcare facilities की आवश्यक्ता है जैसे health centers चाहिए hospitals चाहिए laboratory जोनी चाहिए testing के लिए ambulance services चाहिए blood banks चाहिए और भी बहुत सारी चीज़े इसके अलाबा इन services को provide करने वाले हमें क्या क्या चीज़े चाहिए doctors चाहिए qualified doctors हो professional advisors हो nurses है even workers है जो कि इन बीमारियों का treatment दे सके proper हमें medicines भी चाहिए equipment चाहिए जो कि एक मरीज के बीमार करने के लिए जरूरी है so then these facilities are required to take care of us तो यह सारी जरूर के हमें सिर्फ इसलिए चाहिए ताकि हम अपनी बीमारी के समय में अपना ध्यान रख सके अपना इलाज करवा सके अब इंडिया की बात करते हैं कि इंडिया has a large number of doctors, clinics and hospitals इंडिया में किसी भी चीज की कोई कमी नहीं है अगर हम healthcare services की बात कर रहे हैं तो इंडिया में large number of doctors avail है clinics भी है, hospitals भी है और even यहां पर अगर हम बात करते हैं तो means experienced और knowledge की भी कोई कमी नहीं है हमारे healthcare system है तो यह सारी चीजें जो है government की तरफ से चलाई जाती है लेकिन इसके बाद भी जो large section of population है जो की गाउं में रहता है और mainly जो health facilities हैं उन लोगों तक नहीं पहुंचती है तो government की यह duty है कि यह सारी services जो है वो at least गाउं तक भी वो लोगों तक पहुंचाए तो moreover there has been a phenomenal advancement in medical sciences whereby many new technologies and treatment procedures are available in the country जहां तक हम यह देखते हैं कि मीस हमारे देश में जेकित्सा विज्ञान बहुत आसाधारन प्रगती कर रहा है जहां पर हम numbers हम रखते हैं पूरे world के अंदर technology की इराज की कोई कमी नहीं है पट इन उपलब्धियों को आखी सभी लोगों तक कैसा कैसे पहुंचाया जाए तो यह जिम्मेबारी government की बनती है however the second column points out how poor the health situation in our country is first column अगर हमें achievement के बारे में बताता है तो second situation में हम क्या देखते हैं कि हमारे देश के अंदर जो health situation है वो काफी गंभीर है वो poor and with all the above positive developments we are not able to provide proper healthcare facilities to people and this is the paradox and something that a country do what we would expect और अगर यह positive developments होने के बावजूद भी लोगों तक अगर health facilities जहां properly नहीं पहुंच पा रहे हैं तो यह कहीं न कर एक paradox हमारे सामने आता है paradox का मतब होता है विरोधा फास की चीज़ें तो avail हैं लेकिन पहुंच नहीं पा रहे हैं country में पैसों की कमी नहीं है knowledge की कोई कमी नहीं है even experience की कोई कमी नहीं है then necessary healthcare available to all means that is impossible conditions to us तो वो हम तक नहीं पहुंच पाती या किसी वज़ा से वो नहीं पहुंच पा रहे हैं तो उनके तीचे कुछ कारण हो सकते हैं उन कारणों के बारे में हम इस chapter में पढ़ेंगे कि आखिर सब कुछ avail होने के बावजूद भी हम तक उस facilities का जो लाब है वो क्यों नहीं पहुंच पा रहा है एक short story है यहां पर the story of Hakim Sheik तो इसे भी हम एक condition के तौर पर ही जानेंगे कि आखिर हमारे देश में जो healthcare facilities की जो एक situation है तो वो कैसी है और वो क्यों लोगों की पहुंच से बाहर है Hakim Sheik जो है एक पश्चिम बंगा खेक मजदूर सेमिती का सदस्य है और एक agricultural labor है West Bengali 1992 की शाम उसका accident होता है वो चलती भी train से गिल जाता है और उसके सिर्फ भी बहुत सी चोट लगती है Serious condition होने पर उसको immediate treatment की ज़रुद पढ़ती है और उसको एक government hospital में लेके जाया जाता है कालकता में लेकिन वहाँ उसको admit करने से refuse कर दिया जाता है कारण क्या होता है कि वहाँ पे spare bed नहीं होता फिर वो next hospital में try करते हैं तो वहाँ ये excuse होता है कि वहाँ पे specialized doctor नहीं है जो कि उसके proper treatment के लिए होने चाहिए इस तरीके से वो 14 hours तक एक hospital से दूसरी hospital में भटकते रहते हैं लेकिन उनको कोई hospital admit करने के लिए तयार नहीं होता finally उसके private hospital में admit करवा दिया जाता है जहांपर इसको treatment मिलता है और लेकिन इस treatment का उसको बहुत सा खर्चा करना पड़ता है तो आखिरकार वो बहुत upset होकर के अपने इस treatment के बाद अपने ही other members के साथ वो court में एक case file कर देता है इन hospitals के खिलाब जहां वो जाता है लेकिन उसको admit नहीं किया जाता है तो यह situation है कि आखिर लोगों को immediate जो treatment है कई बार कुछ situation में क्यों नहीं मिल पाता है क्यों आप excuses दिये जाते हैं कि proper equipment उनके पास नहीं है कर वो आदो है